NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT.
हमारी सिस्टम में होशियार में से होशियार बच्चे को भी छह गणित दिए हैं और अध्ययन में जो कम है उसे भी छह गणित दिए हैं। तो सोचो, ऐसे छात्र ने अभी भी तेरह गणित हल किए थे। ये भी हो सकता है तेरह में से दस गलत होंगे, सिर्फ तीन बराबर थे, तीन भी किसी और की देखकर छुड़ाए होंगे। मुद्दा ये नहीं है उसने देखकर छुड़ाए या नहीं, मुद्दा यह है उसे गलती करने का भी तेरह बार अवसर मिला। हमारी सिस्टम में गलती करने के लिए सिर्फ छह बार अवसर है। ये हम कौन सी सिस्टम लेकर चल रहे हैं? इस तरह से छात्र चुनौती को प्रतिसाद देते हैं। बहत्तर गणित, क्या किसी शिक्षक ने सोचा होगा कि मैं किसी छात्र को छुड़ाने के लिए बहत्तर गणित दूंगा? नहीं सोचा होगा और किया भी नहीं होगा, क्योंकि हमें पता ही नहीं कि छात्रों के पास कितनी क्षमता है। हमें हमारी खुद की जो मर्यादा है वही छात्रों के बारे में मालूम है। हम ये सब मर्यादा पार करते हैं जब हम छात्रों को चुनौती देते हैं। तो दोस्तों, गणित में छात्रों को चुनौती दी, ऐसी चुनौतियां विकसित करते करते हम आगे बढ़े। अभी हमने जो आपको वाचन साहित्य दिया है उसमें हमने चुनौती सूची भी दी हुई है। किस कक्षा के कौन से विद्यार्थी को कौन कौन से चुनौतियां देनी चाहिए, गणित के चुनौतियां कैसे डेवलप होते गए। हमारी एक मैडम है शिरसाट नाम से, वो कक्षा में क्या करती थी या उन्होंने चुनौती कैसे शुरू की। उन्होंने एक आंकड़ा फलक पर लिखा 727 और छात्रों से कहा, तुम ऐसे गणित बनाकर छुड़ाओ जिसका उत्तर 727 होगा। उन्होंने एक आंकड़ा लिखा और अनेक गणित जिसका उत्तर वही है वो छात्रों ने बना लिए। ये सब हो सकता है। हम सिर्फ ट्रेडिशनली सिखाते आए हैं और अब हमें ट्रेडिशनली सिखाना बंद करना है। छात्रों को चैलेंज करना है। छात्र खुद से पढ़ लेंगे। चैलेंज की शुरुआत कहाँ से करनी है? तो ये यहाँ से करनी है जो चीजें छात्रों को आती है। धीरे धीरे आगे जाने के बाद जो छात्रों को नहीं आता है वो भी छात्र सीख जाएंगे। अगर हमने इस प्रकार से काम किया और फिर छात्रों को चैलेंज पसंद आते हैं और छात्र बहुत मजे से चैलेंज का भाग बनते हैं। चुनौतियों के बारे में कुछ और उदाहरण देता हूं। एक स्कूल है चिखली बुद्रुक के नाम से। शुक्रवार के दिन हम स्कूल में गए। शनिवार के दिन पारसी नूतन वर्ष और इतवार की छुट्टी एक साथ आए थे। हम स्कूल में गपशप करने के बाद वहां से निकल रहे थे। तब बच्चों ने कहा, सर हमें कुछ चुनौती दीजिए ना। जब तुम छात्रों को चुनौतियां देने लगते हो और उन्हें उसकी आदत पड़ती है, तब छात्र आकर आपसे पूछते हैं, सर कुछ चैलेंज दीजिए, आज का चैलेंज क्या है?
वैसे ही हमने भी पूछ लिया। हमने छात्रों से कहा, ठीक है, आपको चैलेंज देते हैं। देखो, एक से चार की स्कूल थी, उनकी संख्या इकतालीस थी। इकतालीस छात्रों को चैलेंज किया। क्या था वो चैलेंज? पहली कक्षा से चौथी कक्षा तक के विद्यार्थी थे। हमने उनको ये चैलेंज दिया, देखो, कल और परसों, यानी कि दो दिन, शनिवार और इतवार, सोमवार तक सबसे ज़्यादा किताबें कौन पढ़कर आएगा? एक से चार की कक्षा की स्कूल, कुल इकतालीस विद्यार्थी, और चैलेंज क्या, कौन कितनी किताबें पढ़कर आएगा? बिल्कुल छोटा सा गाँव, वहाँ पर कोई लाइब्रेरी भी नहीं। हमने ऐसा चैलेंज दिया और हम निकल गए। सोमवार को हम स्कूल के जो शिक्षक थे, शिंदे सर, उनके फ़ोन आना शुरू हो गए। फ़ोन उठाने के बाद शिंदे सर बोले, छात्राओं ने कितनी किताब पढ़ी? मैं भी आपसे पूछता हूँ, क्या लगता है आपको कितनी किताबें पढ़ी होंगी? पहले से चौथी का स्कूल कुल मिलाकर इकतालीस विद्यार्थी, छोटा सा गाँव, लाइब्रेरी नहीं, कितने पढ़ी होंगी? आपको आश्चर्य होगा, तीसरी और चौथी कक्षा के आठ से नौ विद्यार्थी ऐसे थे जिन्होंने पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी की सारी किताबें पढ़ ली थी। उस गाँव में लाइब्रेरी नहीं थी, स्कूल भी बंद था और किताबें सिर्फ़ स्कूल की ही थी। तो उन्होंने पहली कक्षा की, दूसरी की और तीसरी की, चौथी की सारी किताबें पढ़ ली दो दिन में। दोस्तों, क्या हमने हमारा पुस्तक भी पढ़ा है? हमारा टेक्स्ट बुक कभी कभी साल भर चलता है और फिर भी पूरा पढ़कर नहीं होता। उन छात्रों ने दो दिन में सब खत्म किया। सर बोले, ये तो ठीक है। दूसरी मज़े की बात ये, तीसरी कक्षा का योगेश नाम का विद्यार्थी है और मुझे अच्छी तरह से मालूम है उसे पढ़ना नहीं आता। वो भी हाथ उठाकर बोल रहा है, मैंने दो किताबें पढ़ ली, अब मुझे समझ में नहीं आ रहा उसने क्या कहा। तुमको समझ आ रहा है क्या? क्या किया होगा योगेश ने? क्या योगेश झूठ बोल रहा है? नहीं, वो तो सच बोल रहा है, वो तो पढ़कर आया है, पर उसे पढ़ना नहीं आता। क्या किया होगा उसने? योगेश ने चैलेंज स्वीकारा और खुद से कहा, मुझे भी पढ़कर आना है। उसे पढ़ना नहीं आता तो जैसे उसको समझ में आया वैसा उसने पढ़ा। शायद वो सारे चित्र देखकर आया है, पूरा पुस्तक उसने उलट पुलट किया, इसलिए वो कह रहा है मैंने दो किताबें पढ़ी। देखो दोस्तों, चैलेंज में ऐसी ताकत होती है, जिसको पढ़ने नहीं आता वो भी पढ़कर आया। क्या आप ऐसे छात्रों को बोल सकते हो कि घर से पढ़कर आओ? पर जब आप चैलेंज करते हो तब वो खुद को चैलेंज करता है और अपनी पूरी ताकत उसमें लगा देता है। जब छात्र यह करने लगते हैं तब वो गति से सीखते हैं।